नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। देश के पूर्व प्रधानमंत्री Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee की जयंती मनाई गई। अटल बिहारी वाजपेयी एक ऐसी महान शख्सियत रहे जो हर देशवासियों के हमेशा दिल में बसे रहे। राजनीति को दरकिनार कर सभी विपक्षी नेता भी अटल बिहारी वाजपेयी के हमेशा कायल रहते थे। भारत के राजनीतिक इतिहास में अटल बिहारी वाजपेयी का संपूर्ण व्यक्तित्व शिखर पुरुष के रूप में दर्ज है। उनके भाषण के सभी कायल रहे हैं। जो भी सदन में बोलते थे तो हर कोई उनको सुनना चाहता था। अटल बिहारी वाजपेयी राजनीतिक सिद्धांतों का पालन करने वाले नेता रहे। राजनीति में सुचिता के सवाल पर एक बार उन्होंने कहा था, मैं 40 साल से इस सदन का सदस्य हूं। सदस्यों ने मेरा व्यवहार देखा है, मेरा आचरण देखा है, लेकिन पार्टी तोड़कर सत्ता के लिए नया गठबंधन करके अगर सत्ता हाथ में आती है तो मैं ऐसी सत्ता को चिमटे से भी छूना नहीं पसंद करूंगा। ऐसे ही सदन में दिया गया उनका भाषण अमर हो गया। वो भाषण था 31 मई 1996 का, जब अटल बिहारी प्रधानमंत्री थे और उनकी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो उन्होंने खुद सदन में पार्टी के संख्या बल कम होने की बात कही थी और राष्ट्रपति को इस्तीफा सौंपा था। इस दौरान उन्होंने जो भाषण दिया वह आज भी राजनीति के सर्वश्रेष्ठ भाषणों में से एक गिना जाता है। इसके साथ ही Atal ji ने जो बातें विपक्षी दलों, पत्रकारों आदि के बारे में कही, उनसे सभी को प्रेरणा लेनी चाहिए। अपने इस्तीफे पर उन्होंने कहा था, आज प्रधानमंत्री हूं, थोड़ी देर बाद नहीं रहूंगा। प्रधानमंत्री बनते समय कोई मेरा हृदय आनंद से उछालने लगा, ऐसा नहीं हुआ और ऐसा नहीं है। सब कुछ छोड़ छाड़ जब चला जाऊंगा तो मुझे कोई दुख नहीं होगा। आज प्रधानमंत्री Narendra Modi ने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की छियानवेवीं जयंती के मौके पर उनके समाधि स्थल सदैव अटल जाकर पुष्पांजलि अर्पित की। इसके बाद वे संसद भवन पहुंचे, जहां उन्होंने वाजपेयी और पंडित मदन मोहन मालवीय को श्रद्धांजलि दी। इसी दौरान आम आदमी पार्टी के सांसदों ने कृषि कानूनों को लेकर उनका विरोध किया। वे किसान विरोधी काला कानून वापस लो, एमएसपी की गारंटी दो के नारे लगाते रहे। आप सांसद संजय सिंह ने अपने विरोध का वीडियो ट्वीट कर कहा, बहरे कानों को सुनाने के लिए, तानाशाह सरकार को जगाने के लिए संसद में प्रधानमंत्री के सामने किसानों के हक में हंगामा, किसान विरोधी काला कानून वापस लो, अन्नदाताओं को आतंकवादी कहना बंद करो। प्रधानमंत्री Narendra Modi और अन्य सांसदों ने Bharat Ratna से सम्मानित पंडित मदन मोहन मालवीय और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को उनकी जयंती पर संसद के सेंट्रल हॉल में श्रद्धांजलि अर्पित की।
केंद्रीय राष्ट्रीय परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने यह ऐलान किया है कि 1 जनवरी 2021 से सभी गाड़ियों में फास्टैग लगाना अनिवार्य हो जाएगा। उन्होंने कहा कि सभी वाहनों में फास्टैग लगाने के बाद टोल प्लाजा पर नकद भुगतान के लिए नहीं रुकना पड़ेगा। इतना ही नहीं, जिन वाहनों पर फास्टैग नहीं लगे होंगे उन्हें थर्ड पार्टी बीमा भी नहीं दिया जाएगा। सड़क परिवहन तथा राजमार्ग मंत्रालय के मुताबिक अप्रैल 2021 में यह व्यवस्था लागू हो जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन को बढ़ावा देने के लिए सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने अधिसूचना जारी की है, जिसके तहत 1 जनवरी 2021 से सभी चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य होगा। ऐसे में 1 जनवरी से उन पुराने वालों के लिए भी फास्टैग अनिवार्य होगा जिन्हें 1 दिसंबर 2017 से पहले बेचा गया है। फास्टैग खरीदने के लिए आपको ड्राइविंग लाइसेंस की फोटोकॉपी और वाहन के रजिस्ट्रेशन की जरूरत होगी। वहीं आप फोटो आईडी के तौर पर आधार कार्ड, पासपोर्ट या पैन कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों के टेस्ट सीरीज का दूसरा मुकाबला 26 दिसंबर को मेलबर्न में खेला जाएगा। बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच से एक दिन पहले टीम India ने अपनी प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया। इस मैच में नियमित कप्तान विराट कोहली की जगह अजिंक्य रहाणे टीम के कप्तान होंगे। युवा बल्लेबाज शुभमन गिल को टेस्ट में डेब्यू का मौका मिला है। शुभमन गिल को पृथ्वी शॉ की जगह प्लेइंग 11 में शामिल किया गया है। हैरानी वाली बात यह है कि केएल राहुल को शानदार फॉर्म में होने के बावजूद मेलबर्न टेस्ट में नहीं चुना गया। केएल राहुल विराट कोहली की गैर मौजूदगी में सबसे मजबूत बल्लेबाज हैं। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।